नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूं Dixon Technology शेयर का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों हम देखेंगे कि क्या इस शेयर में यहाँ से हमें एक तेज़ी देखने को मिल सकती है या फिर इस शेयर में क्या यहाँ से एक बड़ी गिरावट आ जाएगी। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Dixon Technologies में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो 4001 रुपीस का जो लेवल है, ये वाला लेवल एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले ये लेवल इस शेयर के लिए एक अच्छा सपोर्ट था, पर अब ये शेयर इसके नीचे आ गया है, तो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप देखो इस जोन में इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद वापस से इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया, और अभी भी आप देख सकते हो जब तेज़ी आई तो इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद तीन दिनों से लगातार गिरावट देखने को मिली है। तो यहाँ पर 4001 रुपीज़ का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो जाता है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर 3516 रुपीज़ का ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एक अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तों पहले भी शेयर ने सपोर्ट लिया है। अगर हम बात करते हैं सेकेंड सपोर्ट की, तो यहाँ पर दोस्तों 3256 रुपीज़ का लेवल एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम सपोर्ट लिया है। तो अगर इस शेयर में एक भयंकर गिरावट आ जाती है तो ये शेयर 3256 के लेवल पर ही सपोर्ट लेगा। आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं कि ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। आप देख सकते हो आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें एमएसीडी का एक बेरिश क्रॉसओवर देखने को मिला है, जो कि एक बहुत ही बुरी चीज़ है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आरएसआई भी अभी 50 के नीचे आ गया है। तो यहाँ पर दोनों इंडिकेटर धीरे धीरे करके अभी बेरिश होते जा रहे हैं। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों तीन दिनों से लगातार इस शेयर में हमें बेरिश कैंडल स्टिक जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस शेयर में अभी गिरावट आने के संकेत दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन दिनों से लगातार बेरिश कैंडल जनरेट हुए हैं, तो चांसेस है कि इस शेयर में हमें एक भयंकर गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि आप इस शेयर में अभी खरीदारी मत कीजिए। हाँ दोस्तों, अगर इस शेयर में यहाँ से तेज़ी आ जाती है और अगर ये शेयर 4001 रुपीज़ के ऊपर जाता है तो उसके बाद आप खरीदारी कर सकते हो। उसके बाद जो सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 4667 का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा 5000 रुपीज़ का लेवल। पर दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पर इस शेयर में एक बड़ी गिरावट आ सकती है। इसलिए दोस्तों अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप इस शेयर में 3500 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि दोस्तों अगर ये शेयर 3500 के नीचे गया तो उसके बाद ये शेयर 3256 तक आएगा और अगर इस शेयर ने ये लेवल भी तोड़ दिया तो उसके बाद ये शेयर सीधा 3000 रुपीज़ तक भी जा सकता है। तो अभी तो आप इस शेयर में खरीदारी ना कीजिए, जब ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तब भी आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।